नमस्कार दर्शकों, पाखंडवाद के इस बढ़ते दौर में आज प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने मतानुसार कोई ना कोई भक्ति अवश्य कर रहा है, चाहे वह शास्त्र अनुकूल हो या शास्त्र विरुद्ध। इसी पाखंडवाद को दूर करने के लिए आज से लगभग 600 वर्ष पूर्व कबीर जी ने अपनी वाणियों के माध्यम से पाखंडवाद को सर्व समाज के सामने उजागर किया था। आज इसी मुद्दे को लेकर आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं एक ऐसी आध्यात्मिक बहस जिसमें एक पक्ष का कहना है कि कबीर जी तो जुलाहा थे, तो वहीं दूसरे पक्ष का कहना है कि कबीर जी पूर्ण परमात्मा थे। आइए देखते हैं किसकी बातों में है कितना सच, कौन दिखाता है प्रमाण। आज होगा खुलासा, कबीर जी आम इंसान थे या भगवान।
जे भाई साहब बोल रहे हैं संत रामपाल जी महाराज जी के बारे में, ये तो अभी ही आए हैं। हमारे धर्मगुरु तो बहुत वर्षों से, कई सालों से ज्ञान देते देते आ रहे हैं। अब आप बोल रहे हैं संत रामपाल जी महाराज आए, अब आते इतना ज्ञान दे दिया उन्होंने। क्या वो
सर, इनका कहने का मतलब ये है कि संत रामपाल जी महाराज अभी आए हैं, लेकिन सनातन धर्म कितने वर्षों से चल रहा है, ये साधनाएं वर्षों से चल रही हैं जो संत रामपाल जी महाराज आज छुड़वा रहे हैं।
देखिए, देखिए, मैं इसीलिए कह रहा हूँ भाई, देखिए अपने ग्रंथों में लिखा है, आज से 600 वर्ष पहले कबीर साहब आए थे। कबीर साहब ने पूरे जितने भी यहाँ पर धर्मगुरु हैं सबको निरुत्तर किया था कबीर साहब ने, जितने भी धर्मगुरु हैं। और उस समय जुलाहा का काम करते थे कबीर साहब, उनके चौसठ लाख शिष्य थे, उनके ऊपर इतनी यातनाएं दिलाई इनने नकली धर्मगुरुओं ने, लेकिन परमात्मा ने किसी को एक फूल की छड़ी भी नहीं मारी। अगर वो चाहते तो कुछ भी कर सकते थे, लेकिन नहीं मारी। इसीलिए हर युग में वो हर समय परमात्मा आता है, ऐसा नहीं है कि नहीं आए। इतने दिन बन गए, हम आपसे पूछें, आप हमें आप जवाब दो, इतने दिन कर गए, आज तक जो मोबाइल टेलीविजन का नहीं चलो, चार युग कर गए, जितने धर्मगुरु थे इनने का नहीं बनवा पाए। बताओ, मैं अभी को जवाब दो।
वो तो समय के हिसाब से सब परिवर्तन हो रहा है।
अरे यार तो समय, अरे भैया तो समय के हिसाब से तो भगवान आओ।
देखिए, साइंस चल रहा है, टेक्नोलॉजी नई नई आ रही है सर, उससे भगवान से कैसे जोड़ रहे हो आप?
देखिए जब साइंस कहाँ चली गई थी, एक बताए, साइंस भी होती है जहाँ से पैदा होता है, भगवान से पैदा होती है साइंस, ना कि साइंस से भगवान पैदा नहीं होता है।
भगवान ने थोड़ी बनाई वो चीजें।
अगर भगवान चाहे एक मिनट में किसी भी साइंस की बुद्धि फैल कर दे, एक नस आउट कर दे, वो पन्नी बटोरत फिरे घूरे पे, ठीक है, साइंस खत्म हो जाओ तहीं। उस परमात्मा ने, मैं आपको बता रहा हूँ, उसी परमात्मा की बदौलत है, उसकी परमात्मा की दया के कारण ही उसने बुद्धि दी है हम जीवों को कि आज हमने यहाँ पर प्रोजेक्टर बनवाया, हेलीकॉप्टर बनवाए, हवाई जहाज बनवाए, रेल बनवाए, कार बनवाए, कुछ भी बनवाए, ये सब उस परमात्मा की देन है। जीव बुद्धि की नहीं है ये, उस परमात्मा की बुद्धि देने का मतलब है, परमात्मा ने बुद्धि दी है। तो उस परमात्मा को मतलब जब परमात्मा आता है जब ही तो वो बुद्धि देगा, जब ही तो विकसित होगा। उसने अपना ज्ञान अगर वो चाहता था तो पहले लीलाओं की तरह कह सकता था, लेकिन नहीं, आज परमात्मा इसी इसी जगह मतलब एक जगह बैठकर पूरी पृथ्वी को दिखाना चाहता था कि संत क्या होता है, आज वही दिखा रहा है सभी इंस्ट्रूमेंटों के माध्यम से।
बताइए सर, क्या क्वेश्चन है आपका?
परमात्मा बताना चाहते हैं।
ये भाई साहब इतना बोल रहे हैं, ये परमात्मा किसको बता रहे हैं?
किसको परमात्मा परमात्मा
किसको
देखिए, परमात्मा कबीर साहब हैं, उसके अवतरित
एक मिनट, एक मिनट, कबीर साहब पर रुक जाइए आप। एक वो कबीर जो जुलाई का काम करता था, जो मुसलमान के उसके टुकड़ों पर पलता था, और जिसने मतलब एक बेस्या को हाथ में बैठा के पूरे काशी शहर में घूमा था, ऐसे ऐसे लोगों को ये भगवान बताते हैं।
अंदर आइए सर,
इनको शर्म आनी चाहिए थोड़ी।
देखिए,
क्या देखिए,
अब मेरी बात सुनोगे?
अब मैं बस इतना ही कहना चाहता
नहीं नहीं नहीं, आप आप, आप रुकिए, आप आप, आप रुकिए थोड़ा, आप रुकिए, आप पूरा सुन के जाइएगा।
अब आप
जवाब सुनिए।
मैं मैं आपका सम्मान करता हूँ। आपने कहा है कि कबीर साहब एक वेश्या के साथ और पूरी काशी में घूमे थे। देखिए, वो एक संत की लीला है। आज संत रामपाल जी भी महाराज जी भी वो लीला कर रहे हैं। वो संत वो संत थे। देखो सुनिए, मैं बताऊं आपको, पहले मेरा जवाब सुनिए।
जवाब सुन लीजिए,
कबीर साहब ने एक कबीर साहब एक जुलाहे का काम करते थे, आपने कहा उस जुलाहे ने और वहां पर चौसठ लाख शिष्य पैदा किए। एक जुलाहे ने।
अच्छा,
चौसठ लाख शिष्य थे। आप उनकी जीवनी देखिए, थे कि नहीं थे?
उनकी जीवनी हमने बचपन में पढ़ी है। तो वो एक जुलाई का काम करते थे और कभी बन गए ऐसे घूमते फिरते।
कहाँ पढ़ी सर आपने?
हम बचपन में पढ़ते थे, पांचवी छठी किताबों में कबीर के कबीर साहब के दोहे पढ़ते थे, कबीर जी के, कबीर दास जी के दोहे पढ़ते थे। लेकिन सुनिए सुनिए, आप आप चूंकि सब संत रामपाल जी महाराज के अनुयायी हैं, उनके बारे में बोलेंगे, पहले सोचिए थोड़ा। एक एक जुलाहा जिसको
बताइए सर, क्या क्वेश्चन है आपका?
हम ये कहना चाहते थे, ये कबीर साहब कहते हैं, कबीर भगवान कहते हैं, वो तो एक दास थे और जैसे तैसे वो कविताएं, कविता तो हर कोई मतलब एक अनपढ़ आदमी भी कविता कहने लगता है। और वहाँ पर वो सभी जो भी धर्मगुरु थे वो उस, उनको अनपढ़ गंवार ही कहते थे, जो भी कहता था कि ये अनपढ़ गंवार है, ठीक है ना। अच्छा, और उसके बाद इतने निर्धन थे कि ताना बुनते रहते थे, कपड़ा बुनते रहते थे, दो टाइम की तो उनके पास रोटी नहीं थी खाने के लिए। भगवान बताते हैं ये।
बताइए सर, किताबों में भी लिखा है कबीर दास जी थे।
देखिए, इनने मेरा क्वेश्चन बहुत अच्छा हल कर दिया है। इन्होंने कहा है, मेरा क्वेश्चन हल हो गया इनके कहने से। इन्होंने कहा है कबीर साहब एक ए, मतलब दास थे और वो उनके पास एक टाइम का खाना भी नहीं जुड़ता था, जुलाहे का काम करते थे। बिल्कुल सही बात है।
बिल्कुल।
लेकिन वो भगवान कैसे हो गए? मैं इसीलिए तो कह रहा हूँ कि जब एक जुलाहा जो ताना बुनता हो और वो लाखों करोड़ों लोगों का भंडारा तीन दिन तक चलवा दे काशी में, और नकली धर्म गुरुओं ने निमंत्रण दिया था संत कबीर साहब के नाम से कि कबीर साहब एक भंडारा कर रहे हैं, तीन दिन तक भंडारा चलेगा, वो काशी में आओ लोगों, और सबको एक एक असरपी देगा, एक एक दोहर देगा। तो वहाँ पर पूरे विश्व के आप देखिए ना, कबीर सागर को पढ़िए, नहीं नहीं सुना तो आप उनकी लीलाओं को पढ़िए।
ऐसा कुछ।
आ रहा हूँ बैठिए आप।
तो उन्होंने कहा था तो पूरी काशी में इतना बड़ा भंडारा तीन दिन तक चला, पूरी पृथ्वी के जितने भी संत थे सब पहुंच गए थे भूखे नंगे।
देखो भाई साहब, आप तो ये रामपाल जी महाराज के लिए आप कह रहे हैं कि ये भंडारा कर रहे हैं, ऐसे उन्होंने किया होगा, ऐसा ये कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
देखिए, मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि एक जुलाहा इतना बड़ा भंडारा करा सकता है, आप बताइए।
देखिए, हमने कबीर जी के उनके दोहे पढ़े हैं, उनमें तो कहीं ऐसा नहीं लिखा कि इन्होंने भंडारा किया।
देखिए, कबीर सागर को भी पढ़ लीजिए और गरीबदास जी का अमर ग्रंथ है, गरीबदास जी की वाणी में लिखा है, उसको पढ़ लीजिए।
दर्शकों, आइए देखते हैं इस विषय पर पवित्र अमर ग्रंथ साहिब से प्रमाण। आखिर क्या कहती है संत गरीबदास जी महाराज की अमर वाणी। नौ लख बॉडी भरी विशंभर दिया कबीर भंडारा, धरती ऊपर तंबू ताने चौपड़ के बैजारा। केशव नामधर कबीर आप आए, नौ लख बोड़ी ढुरावत हैरी। अर्थात इन वाणियों से यह भी स्पष्ट हुआ कि कबीर परमात्मा जी ने ही काशी में चौपड़ के बाजार में भंडारा करवाया था।
संत रामपाल जी महाराज जी ने सभी सदग्रंथों से भी प्रमाण किया है, उनको पढ़िए। अब अकेले कहने मात्र से कुछ नहीं होगा, आप प्रमाण देखिए।
जो हमने पढ़ा वही बता रहे हैं ना हम तो। अच्छा ये बताइए, मान लीजिए भगवान है आपके बना-, बताए अनुसार संत हैं, लेकिन ये वेश्या के साथ घूमना, उसके गले में हाथ डालना, दारू पीना, ये कोई अच्छा काम है क्या?
बताइए सही, भगवान के काम है ये।
देखिए, उनके चौसठ लाख शिष्य हुए थे।
बताइए, भगवान का काम है?
जब उनके चौसठ लाख शिष्य हो गए तो वो जानना चाहते थे कि हमारे जो शिष्य हैं हम इनको सब सुख दे रहे हैं। संत राम मतलब कबीर साहब जी पूरे सुख देते थे उन्हें, तो वो चाहते थे कि हम इनकी परीक्षा लें कि जो सही तरह से हमारी भक्ति कर रहे हैं, हमको पूरी तरह से भगवान मानते हैं या नहीं मानते हैं। क्योंकि जब भी गुरु आता है तो वो शिष्य की परीक्षा लेता है कि जी हमारे सही नियम पर चल रहा है, हम इसका मोक्ष करेंगे कि नहीं करेंगे। तो उन्होंने वो लीला की थी, यदि हमारे सच्चे,
अच्छा, आप, आप करो तो रामलीला, हम करें तो हुड़दंग लीला।
देखिए भाई,
आज हम किसी लड़की के साथ, किसी के साथ कोई फोटो खिंचवा लें तो वो मत-, मतलब हम वेश्यावृत्ति करने लगे, है ना।
देखो फोटो उतरवाना अलग चीज हुई। उन्होंने आप, आप बताइए कहाँ दारू पी थी उन्होंने?
उन्होंने तो सर्वत्र घूमे थे।
दारू पी थी? आपने कहा कहाँ लिखा है कि दारू पी?
अरे
आप बताइए हमें प्रमाण करके।
अरे हाथी पर बैठकर काशी जी में घूमे थे, वहां उस पर।
हाथी पर बैठकर काशी में निकले थे, उन्होंने गंगा जल को हाथ में लिया था, गंगा जल की बोतल।
अच्छा
आप बताइए कहाँ लिखा है, हमने प्रमाण बताइए आप।
मैं, मैं सुनिए सुनिए, मैं अगर एक ब-, उसमें बाटल में दारू पीने लगूं और मैं कहूं नहीं ये तो गंगा जल, ये नर्मदा जल है जी,
आप समझिए पहले, इनका कहना ये है कि उन्होंने दारू नहीं पी थी, वो गंगा जल था। इसका प्रमाण भी है सर, इसका प्रमाण है क्या
हाँ, इसका प्रमाण है कबीर सागर में, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ। देखिए, यदि आपको अपने पिताजी की जीवनी चाहिए तो उनके जो फोटो मतलब ग्रंथ मतलब जो उनके सर्टिफिकेट होंगे उनमें देखोगे कि नहीं देखोगे? उसी से प्रमाण मानोगे कि नहीं मानोगे? या हमारे, हम अपने पिताजी की अगर आप बल्दिया बताएंगे तो हमारे जो आधार कार्ड है, हमारे पैन कार्ड है, इनको देखोगे जब भी मानोगे कि नहीं मानोगे?
बिल्कुल।
इसी तरह कबीर साहब का अगर जीवन परिचय पढ़िए, कबीर साहब के ग्रंथ को पढ़िए, उसमें देखिए कि उनने क्या पिया, क्या की लीला की।
एक, एक विधवा ब्राह्मणी के पैदा हुए थे, हम आपको पुस्तकों में बता दें, पुस्तकों में लिखा है,
कौन कहता है कबीर साहब एक विद्वान? कहाँ, कौन पुस्तक में लिखा है आप बताइए,
सर? लिखा है सर पुस्तकों में सर।
कबीर कबीरदास जी की पुस्तकों में लिखा है भाई।
बताइए आप देखिए आप बताइए हमें प्रमाण
अच्छा आप हम कह रहे हैं तो दंत कथा हो गई,
देखिए सर, कक्षा दस की किताब में भी लिखा है कबीरदास जी के जीवन परिचय में।
कहाँ लिखा, मैं यही तो कह रहा हूँ।
उसमें लिखा है विधवा ब्राह्मणी के पैदा हुए थे।
कक्षा नौ की दस की किताब जीवन परिचय
कक्षा नौ की किताब हम लिख दे। देखिए कौन से ग्रंथ से लिखी है कक्षा नौ की किताब, कौन से ग्रंथ से लिखी है?
वेरीफाइड है, मध्य प्रदेश शासन की किताब है सर।
अरे यार वेरीफाई, हम अगर आज कोनो चीज लिख जाए तो वह वेरीफाई हो जाए तो हो जाएगी। आज जैसे मोदी जी ने नाम बदल लिया, सुनिए आप
सरकार छाप रही है सर किताबों को।
एक बात बताइए, एक बात बताइए आप, सुनिए सुनिए, यदि मान लीजिए, यदि मान लीजिए कि हम गलत बोल रहे हैं कि ये विधवा ब्राह्मणी से पैदा नहीं हुए, वो तो ऐथेंटिक पुस्तकों में जो गवर्नमेंट को उसमें अपन पढ़ते भी हैं उसमें भी लिखा है उनकी जीवन परिचय में, लेकिन आप ये बताइए कि सरकार ने अभी तक ये क्यों नहीं लिखवाया कि ये कबीर साहब भगवान हैं आपके कहने अनुसार?
हमें बताइए, हमारी सुनिए।
ये भी तो लिखवा सकते थे आप जब इतने बड़े उनको भगवान मान रहे थे।
देखिए।
आइए अब देखते हैं कि क्या किसी पुस्तक में इस बात का प्रमाण है। दर्शकों, ये पुस्तक है प्रबोध परीक्षा बोध, जो कि छत्तीसगढ़ के शिक्षा संस्थानों में पढ़ाई जाती है। इसके पृष्ठ संख्या छियासी पर प्रमाणित है कि कबीर परमात्मा प्रत्येक युग में अन्य अन्य रूप धारण करके स्वयं इस धरा पर सहशरीर प्रकट होते हैं और अपनी वाणियों के माध्यम से अपने ज्ञान का प्रचार करते हैं। इस पुस्तक में यह भी स्पष्ट हुआ कि कबीर परमात्मा कलयुग सन तेरह सौ अट्ठानवे में अपने सत्यलोक से सहशरीर आकर बालक रूप धारण करके लहरतारा तालाब में कमल के फूल पर प्रकट हुए थे। दर्शकों, इस बात से यह स्पष्ट हुआ कि कबीर जी का किसी माता से जन्म नहीं हुआ था, बल्कि वह तो पूर्ण परमात्मा थे जो कि कमल के फूल पर प्रकट हुए थे।
मैं आपको बताऊं, सरकार को यदि पता पड़ जाए कि संत रामपाल जी महाराज भगवान है या कबीर साहब भगवान थे, तो हम तुम्हारे नंबर नहीं लगते।
जवाब सुनिए आप
बड़े बड़े वीआईपी जो उनके एसआई हैं वे उनको नंबर लगते, तुम्हें को ना पूछते थे रहे तो बोला आप आओ तो ना को आप आओ तो मतलब हमारी बात सुनिए।
अरे हम तो वैसे नहीं पूछे तुम्हें,
जो तो आज हम बता दें आपको, देखिए पहले तो मैं बता दूं आपको जो आपने कहा आपने कह लिया, मैं आप कहूंगा, हाँ प्रमाण सहित बताऊंगा।
सर देखिए कोई भी बात हो आप प्रमाण सहित बताइए थोड़ा सा,
बताइए।
देखिए
प्रमाण तो मानेंगे ना सर आप।
बिल्कुल बिल्कुल, फिर हम भी नाम ले लेंगे यदि प्रमाण सही हुए तो।
प्रमाण मानेंगे, देखिए देखिए मैं आपको बता दूं, वेदों में प्रमाण है कि कबीर साहब कैसी लीला करता है।
बिल्कुल। कहा?
आप जोन वेद में चाहेंगे हम उसमें बता देंगे कि वो परमात्मा कबीर देव है, स्पष्ट नाम लिखा है, स्पष्ट नाम लिखा दिखाएंगे। दूसरी बात हम ये दिखाएंगे कि वो कैसी लीला करता है, वो धरती पे आता है, वो सह शरीर आता है और सह शरीर जाता है। जब कबीर साहब यहाँ से धरती से गए थे तो उनका यहाँ शरीर नहीं मिला था। चार दाग से सतगुरु न्यारे, अजय अमर शरीर, उनका अजय अमर शरीर था। वो यहाँ से जब गए थे तो यहाँ से वो जाने के बाद फूल मिले थे। उन्होंने हिंदू धर्म के चेला थे, उनके मुसलमान धर्म के चेला थे, दोनों राजाओं को।
अरे हिंदू धर्म के तो वो थे ही नहीं, मुसलमान थे
यार हिंदू धर्म के थे चेला क्यों नहीं थे, उनके तो राजा भी चेला थे।
भाई। राजा भले चेला बन गए हो लेकिन वो खुद मुसलमान थे कबीरदास।
वो कभी बिल्कुल मुसलमान, आपने अब दोनों बात पक्ष कर रहे, जुलाहा और मुसलमान यहाँ दोनों अलग अलग हुई है।
क्यों मुसलमान जुलाहा? आप आप सनातन बोल रहे हैं, जुलाहा मुसलमान की ही कौम में आता, हमारे यहाँ मुसलमान को ही जुलाहा बोलते हैं।
जुलाहा किसे कहते हैं? नहीं नहीं नहीं, एक बिल्कुल आप गलत कह रहे हैं।
नहीं नहीं, हमारे यहाँ
हिंदू जो ताना बुनते हैं हिंदुओं में, मैंने देखा है हिंदुओं में ताना बुनते हैं तो क्या मुसलमान है?
नहीं, वो बकरा ईद
हिंदुओं में ताना बुनते हैं वो मुसलमान है तो देखिए, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कबीर साहब जब धरती पे आए थे तो सह शरीर आए थे, कमल के फूल पर जाकर के काशी में लहरतारा तालाब में प्रकट हुए थे।
हमारे यहाँ तो। हमने कहीं ये नहीं पढ़ा।
देखिए, मैं आपको पढ़ा दूंगा।
ये पढ़ा है, विधवा ब्राह्मणी से हुए थे, डाल गई थी वो, और उसको उठा के ले आए।
देखो आप मैं आपको आप मानोगे मैं
अच्छा सर, आप जो बोल रहे हैं, सर आप जो बोल रहे हैं कि उनका जन्म नहीं हुआ,
देखिए कबीर साहब, कबीर साहब को लिए आपको जानना होगा तो कबीर साहब की जीवनी में कबीर सागर में देखना होगा। कबीर सागर में स्पष्ट प्रमाण है और कई ग्रंथों में प्रमाण है कि कबीर साहब सह शरीर आए थे और आकर के काशी में लहरतारा तालाब में प्रकट हुए थे। वो किसी माँ के जन्म से नहीं लेते हैं।
कहाँ प्रमाण है ये भी बताइए सर आप।
हाँ, कबीर सागर में प्रमाण है।
भाई प्रकट तो हमने क्या, हमने तो सिर्फ राम जी को देखा, भय प्रकट कृपाला दीन दयाला कौशल्या हितकारी, या पर कृष्ण भगवान प्रकट हुए, या पर कृष्ण भगवान प्रकट हुए, जंजीर तोड़ के और फिर जेल से बाहर चले गए थे।
देखिए आप आप कह रहे हैं अभी कबीर साहब की, अब आ गए आप राम रामचंद्र जी के
ये बोल रहे हैं कि आप बोले कबीर साहब प्रकट हुए।
देखिए प्रकट रामचंद्र जी प्रकट नहीं हुए।
राम जी भी प्रकट हुए।
रामचंद्र जी अगर प्रकट होते या तो उनकी तीनों रानियों के लाने का खोया उन ऋषियों के पास भेजते। अगर प्रकट होने थे तो उन्हें काय लाने भेजी थी कि उनके गर्भ धारण हो जाए? उन ऋषियों के पास काय को भेजे तो कौशल्या को, सुमित्रा को काय भेजी थी?
देखो साधु संतों के पास
खीर काय खिलाई थी हमें क्या बताओ। अगर जब प्रकट होने थे
जाते हैं, यज्ञ कराए जाते हैं, उनसे हमारे लाभ मिलता है।
अरे आप यदि राम मतलब रामचंद्र जी अगर प्रकट हुए तो इन तीनों रानियों को खीर क्यों खिलाई गई, क्यों हवन करवाया गया, क्यों ऐसा किया गया बताइए? अगर प्रकट होना था तो
बताइए।
देखिए ये तो भगवान की लीला होती है। हमारे यहाँ सीता जी भी जमीन से प्रकट हुई, जमीन से पैदा हुई हल हाँकते वक्त, है ना, तो खीर से नहीं पैदा हो सकती। ये भगवान चमत्कार करते हैं हमारे।
देखिए तो इसी तरह मैं भी कह रहा हूँ कि कबीर साहब प्रकट हुए थे, इसीलिए मैंने आपको बताया है कबीर साहब फूल पे प्रकट हुए थे, कमल के फूल पे लहरतारा तालाब में नीरू नीमा उनको उठा के ले गए, उनने लालन पालन किया, उनको मुसलमान बना दिया, जबकि वो नीरू नीमा मुसलमान नहीं थे, वो ब्राह्मण ब्राह्मणी थे, उनके औलाद नहीं थी। उस औलाद ना होने के कारण
ये मनगढ़ंत कहानी नहीं मानते।
मनगढ़ंत नहीं, मैं मनगढ़ंत तो आप बोल रहे हैं ना।
कहाँ प्रमाण है सर? कहाँ प्रमाण है?
हमारे ना तो गीता में प्रमाण है कि कबीर साहब,
गीता वेदों में प्रमाण है कहीं?
हाँ, वेदों में प्रमाण है कबीर साहब भगवान है।
आप आप एक काम करना, नहीं नहीं रुको रुको, अभी आप कहाँ जा रहे हैं? जैसे ये बोल रहे हैं ना, तो इनको काम करो, गीता में निकाल कर दिखा सकते हो, दिखा दो तो फिर हो सकता है।
ये लिखा है प्रमाण, आप देखिए, ये लिखिए लिखा है वेदों में प्रमाण, आप देखिए पढ़ लीजिए। देखिए वेदों का स्क्रीनशॉट जी लगा है,
वेद मंत्र है,
पढ़ लीजिए आप।
एक मिनट एक मिनट,
क्या लिखा है?
कभी इन्होंने कबीर देव ये संस्कृत में लिखा है, लेकिन यहाँ अर्थ तो इन्होंने लिखा कवि मेधावी।
अब अनुवाद गलत कर दे को कवि को क्या मतलब होता है, हम आपसे पूछ रहे हैं।
तो वेदों को हमने कर दो वेदों को हिंदी में
कबीर देव का मतलब क्या हुआ? अरे भैया तो इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि अनुवाद करने वाले जो गलत थे, इनने गलत गलत करके ही हमें भ्रमित किया है हिंदू धर्म को।
भैया हमने देखो वेद अभी तक हमने पढ़े नहीं है, है ना, हमने वेद तो पढ़े नहीं है, है ना, लेकिन भैया हमने तो रामायण जी पढ़ी है, सुख सागर पढ़ो है, है ना, भागवत पढ़ी है।
अब आप देख लो, मतलब वेदों से प्रमाण होगा,
हाँ जाओ तो मानी हमने आपकी बात।
मान ली सभी सदग्रंथों में प्रमाण है। कबीर साहब ने प्रमाण दिया है, संत रामपाल जी महाराज जी ने कि कबीर साहब ही पूर्ण परमात्मा है, वही पूर्ण भगवान है।
देखो मैंने ये कहा कि हमारे हनुमान जी ने तो पर्वत को उठा लिया था, पर्वत को उठा लिया था।
देखिए
आपके भगवान यदि कबीर साहब, उन्होंने कोई लीला की है ऐसी कोई? जब उन्होंने पर्वत उठा लिया था, संजीवनी बूटी लेके गए थे, जब लक्ष्मण जी को जब लक्ष्मण शक्ति लगी थी उस समय, तो इनके कबीर साहब ने ऐसी कौन सी लीला कर दी जो भगवान बताते हैं उनको?
बताइए सर, हनुमान जी ने पहाड़ उठा दिया था सर।
देखिए, अगर पहाड़ उठा लिया तो क्या भगवान हो गए? अरे शेषनाग पृथ्वी धरी और दो नागर हनुमंत, और हम इनसे पूछ रहे हैं बता दो अब इनमें कौन भाव भगवंत, अब को है भगवंत बताओ। कबीर साहब
बताइए सर।
हाँ तो शेषनाग को भी तो हम भगवान मानते हैं, उनकी भी पूजा करते हैं।
बताओ फिर इनमें को भगवान है? तो फिर शेषनाग भगवान है कि हनुमान जी भगवान है?
हाँ हम उनको भी पूजते हैं।
या तो कितने भगवान है हमें जा तो बताओ फिर।
तैतीस करोड़ है देवता है, हम लोगों के तैतीस करोड़ देवता है।
तुम तैतीस करोड़ भगवान है यार। देखो देवता अलग बात होत और भगवान अलग बात होत। भगवान सबका मालिक एक है, देवता देवता अनेक हो सकते हैं लेकिन भगवान एक होता है, सबका मालिक एक है।
कौन है प्रभु?
उस मालिक को पाने की विधि भी एक होती है।
अच्छा, आप भी मानते हैं सबका मालिक एक है,
हाँ ये तो हमने सुना है कि परमात्मा एक है।
भगवान भी एक ही होगा सर फिर।
अच्छा तो उसका प्रमाण बताओ ना कि परमात्मा, फिर उसका गीता जी में बता
जब पर
कबीर साहब भी यही कहते हैं।
दो।
देखिए, इसीलिए तो कह रहे हैं कि प्रमाण इसीलिए हमको बता रहे हैं आपको कि भगवान एक हो, आप कह रहे हैं कि हमारे तैतीस करोड़ भगवान है,
देवता है, हम मानते हैं देवता है।
तो देवता है भगवान,
हम तो नर्मदा जी को भगवान मानते हैं, गंगा जी को भी मानते हैं, हम स्नान करने भी जाते हैं, अस्थियां विसर्जित करने भी जाते हैं, और हम लोगों का मोक्ष होता है
मोक्ष होता है।
और
फिर मोक्ष होता है, फिर तुम्हारे धर्म गुरु तेरे क्या हो करो, फिर श्राद्ध क्या को निकालत?
उसके मोक्ष के लिए करवाते हैं।
अरे मोक्ष जब हो ही गो फिर तेरे ही श्राद्ध काय के लाने करत भैया यार।
देखिए क्या होता है कि जैसे हमारे उसमें गमी में कोई आता है तो फिर उसके लिए भोजन वोजन तो कराना पड़ता है, तो उसके उनकी श्राद्ध भी निकालते हैं।
देखिए देखिए मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि जब हमारे पूर्व जनों का, जैसे हमारे सनातनी धर्म वाले हमारा मोक्ष कराते चले आ रहे हैं, आप कह रहे हैं ना गंगा जी में नहा लेते हैं मोक्ष हो जाता है, और जब मोक्ष कराते चले आ रहे हैं तो फिर श्राद्ध किस लिए निकालते हैं? वे तो जा कह रहे हैं ना तुम्हारे धर्मगुरु के हम श्राद्ध निकाल लो और तुम्हारे जो पितृ होंगे उनको तृप्त हो जाएंगे, पितरों को खिला देंगे। जब उनको मोक्ष होगा पितृ कहाँ से बन रहा है? तो पितृ बना रहा है वे, देखो
देखिए
जवाब हो जाने दीजिए पहले, फिर मैं
हमारे जवाब या तो वे तुम्हारे पूर्व जन्म को पितृ बना रहे सो फिर तेरा ही श्राद्ध करा रहे, और अगर मोक्ष हो जाता तो फिर तेरा ही श्राद्ध करावे की क्या जरूरत थी हमें बताओ।
देखिए, ब्राह्मणों को भोजन कराने से उनसे भी हमारे पुण्य कर्म बनते हैं।
अरे अरे अब भोजन हम फिर श्राद्ध तो नहीं निकाले, हम पितृ तो ना अपने हम ब्राह्मण को भोजन करा ले, फिर जब श्राद्ध निकालना तेरा ही कहना जो का है, फिर जो पाखंड नहीं है।
अच्छा, गीता जी में बता सकते हो कि श्राद्ध नहीं निकालना?
हाँ बता सकते हैं ना।
बताओ
गीता अध्याय नौ के श्लोक नंबर पच्चीस में स्पष्ट कहा है कि भूतों को पूजने वाले भूत बनते हैं, पितरों को पूजने वाले पितृ बनते हैं और देवताओं को पूजने वाले देवगति को जाने के बाद पुनः जन्म मृत्यु में आते हैं और मेरा पूजन करने वाले मुझे प्राप्त होते हैं। इसलिए उनने कहा है कि इनकी किसी की पूजा नहीं करना चाहिए। और अगर आप कृष्ण को भी भगवान मानते हो तो हम सुना बता दें तुम्हें, कृष्ण भगवान ने भी सभी देवताओं की पूजा बंद कराई थी।
बताओ।
जब भाई वो उते उन्हें पर्वत उठाने पड़ो तो इंद्र रुष्ट हो गए तो उन्हें मेघ बरसाए थे, बरसाए थे, फिर उनने वो गोवर्धन पर्वत उठा के उनकी रक्षा करी थी।
हाँ,
तो उनने काय के लिए करी थी कि ये सबकी पूजाएं बंद कर दो, ये पाखंड है और तुम पाखंडवाद को बढ़ावा दे।
अरे
देखिए कृष्ण भगवान ने कभी नहीं कहा है कि गोवर्धन को पूजिए, फिर वे गोवर्धन की पूजा कराते तो वे अपनी क्या को कहते ना, तो वे क्या क्या कृष्ण भगवान पूजा करवे के योग्य है और ना क्या गोवर्धन पूजा। अब आप ही फैसला करो कि गोवर्धन भगवान है क्या कृष्ण भगवान है।
अच्छा ठीक है, ठीक है, हम मान लो पाखंड कर रहे हैं, लेकिन हमें आप ये बताओ, आपकी गीता में कहीं ऐसा प्रमाण पूर्व परमात्मा का कौन सा मंत्र क्या जाप करना चाहिए, है कोई?
हाँ बिल्कुल आपने सही सही मैं यही आपसे कह रहा हूँ, प्रमाण है।
बताओ तो फिर बताओ।
गीता जी के अध्याय सत्रह के श्लोक नंबर तेईस में कहा है ओम तत्सत इति निर्देश, मतलब तीन प्रकार से जो ओम तत्सत का जो संकेतिक मंत्र है ये जाप करने का भी नहीं है।
मैंने भी गीता पढ़ी है, ये अध्याय आठ का तेरहवा श्लोक है, ओम तत्सत इति निर्देश ब्रह्मा।
हाँ। नहीं नहीं, वो अध्याय आठ का तो ओम इति एक अक्षरम, आप भूल रहे अध्याय आठ का तेरह ओम का मंत्र ब्रह्म तक की साधना के लिए उन्होंने कहा है, वो ब्रह्म वाला केवल ओम है, ब्रह्म तक की साधना के लिए है।
हाँ हाँ, अच्छा आप क्या कह रहे हैं,
हाँ, पूर्ण परमात्मा की साधना के लिए गीता अध्याय सत्रह का श्लोक नंबर तेईस है, उसमें ओम तत्सत तीन निर्देश, तीन प्रकार से जो मंत्र देगा ओम और तत्सत जो संकेतिक मंत्र है।
क्या है? हाँ तत्सत, हम भी मंत्र का जाप करते हैं, ओम तत्सत का करते हैं ना हम, ओम तत्सत कहते हैं।
हाँ कैसा करते हैं आप बताओ यार।
अरे हम माला जपते हैं ओम तत्सत की।
अगर सुनो, हम हम आपसे पूछ रहे हैं, सुनो, बिजली का बिजली का कनेक्शन लेने के बाद हमें बिजली से लाभ होगा, ना कि हम बिजली बिजली जाप करने लगे तो लाभ हो जाएगा।
हाँ ओम तत्सत।
हम बिजली का जाप करने लगे, हम भी बिजली का जाप कहते हैं, बिजली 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 बिजली, हमारे तो बल्ब जल जाए।
तो बिजली कोई जाप करने की वस्तु है, बिजली तो जलाने के लिए है।
तो हम इसीलिए तो कह रहे हैं कि ओम तत्सत जाप करने वाला नहीं है, संकेतिक है, उसमें स्पष्ट कहा है कि वो तत्वदर्शी संत खोलेगा, ऐसे निर्देश है ये तो वह तो कोड वर्ड है, उसे तत्वदर्शी संत खोलेगा।
निर्देश दिया गया है फिर उसमें।
वो आज पृथ्वी पे तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी के अलावा दूसरा कोई तत्वदर्शी संत है ही नहीं।
तो फिर उसमें बताओ कि कौन कौन भगवान है तुम्हारे गीता में, फिर उसमें बताओ तो आप गीता में कौन कौन भगवान हो, कौन भगवान को कौन सा मंत्र, जो भी तो हुए प्रवाह में बताओ।
हाँ तो उसमें ब्रह्म भगवान के लाने जी ने गीता बोली, उन्हें कही कि अगर मेरी पूजा करना चाहता है तो जो आप कह रहे थे आठ का मंत्र नंबर तेरह, वो उसने अपने लाने ओम मंत्र बताओ कि अगर हमें तक तुम साधना करना चाहता है ब्रह्मलोक तक जाने के लिए, उसमें फिर बाद में उसने जा भी लिख दी कि ब्रह्मलोक के जाने के बाद प्राणी पुनः जन्म मृत्यु में आता है, मोक्ष नहीं होगा। वो यदि पूर्ण मोक्ष चाहता है तो फिर कहा है अध्याय अठारह के श्लोक नंबर बासठ में कि हे अर्जुन, उस तत्वदर्शी संत की शरण में जा, उसकी कृपा से सनातन धर्म और शाश्वत धाम को प्राप्त होगा, लौट के जना मृत्यु में नहीं आएगा।
अच्छा, हम लौट के जन्म मृत्यु में आप ब्रह्मलोक में जावे के बाद।
और आओ ही कहाँ जो अब यार गीता कह रही, हम थोड़ी कह रहे हैं।
अरे सच्ची कह रहे भैया,
तुम्हारी गीता जी कह रही तुम्हारी भैया जी,
देखो देखो हमारे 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 राम जी कहते हैं, रामा जी हमने पढ़ी तो नहीं है, लेकिन कहते हैं कि जब मेरे सन्मुख जीव होते तो बाकी कोटि जन्मों के पाप है उसके नाश कर देता हूं मैं, है नहीं?
आपकी गीता जी कह रही महाराज।
राम जी ने कही है, मतलब
हम्म, बताइए सर, इनका कहना है।
देखिए हमें बताइए, आप कह रहे देखो भैया हम तो इनकी बात पकड़ेंगे। इन्होंने कहा है कि राम जी कह रहे हैं कि हमारे सन्मुख आ जाए जो कि करोड़ों जन्म के पाप मोक्ष हो जाए, फिर राम जी के मोक्ष का नहीं भय?
कैसे नहीं भाई?
हमें बताओ फिर राम जी को अपनो बदलो देवे का कृष्ण जी बन के आने पड़ो? अरे अरे हम अरे यार तो हाँ आप ही के बात मुँह से सुन रहे हैं हम कि शराब दी थी।
ये का है, श्राप दी थी नारद जी ने, उन्हें लीला करी थी,
जब उनकी खुद की शराब नहीं कटी तो मोक्ष कैसे हो जाए यार? तुम सनक सोचो तो बुद्धि है तुम्हारी क्या?
हाँ सर, ये बात भी सही है।
जब उनकी खुद ही की शराब ही नहीं काट पाई तो मोक्ष कैसे हो जाए यार?
जा तो मानना पड़े आपकी वजह से, लेकिन ये तो मानना पड़ेगा नहीं।
है? जब तुम्हारे राम जी ने तुम्हारे राम जी ने बाली को मारो तो पेड़ की ओट में हो मारो तो, फिर जब वे कृष्ण अवतार में आए थे तो उनकी कृष्ण अवतार में आने के बाद एक भील ने मारो तो उन्हें पाँव में पदम में तीर मार के भील ने मारो तो, तब उनने कही थी कि हमारा तुम्हारा बदलो पूरा होगा।
वाले हाँ मारो तो मारो तो उन्हें,
भीलिया से कही थी कि तुम चिंता नहीं करो, हमारा तुम्हारा बदलो है तो हमने तुम्हें बाली रूप में मारो तो आज तुमने हमें मार दो, हमारा तुम्हारा बदलो पूरा होगा।
हाँ तो उनने उनने जई उनसे कही थी वाली से कि भाई तू मेरे अगले जन्म में मुँह से बदलो ले लीजिए, इसलिए उनने मतलब ऐसा जो
ले लीजिए तो फिर मोक्ष कहाँ से होगा उनको? अब समझो जब अगले जन्म में भी उन्हें आओ, आओ नहीं आओ मोक्ष, फिर मोक्ष कहाँ से होगा?
अच्छा मतलब पर ये तो लौट के नहीं आए मोक्ष होने के बाद,
हाँ मोक्ष होने के बाद कहाँ है? गीता कह रही मोक्ष।
मोक्ष किसे कहते हैं सर? इसी को कहते हैं सर।
देखिए मोक्ष होने के बाद प्राणी लौट के जन्म मृत्यु में नहीं आएगा, स्पष्ट लिखा है गीता जी में। तो जन्म मृत्यु में नहीं आएगा तो उसका मोक्ष हो जाएगा।
लेकिन
वो सनातन धर्म शाश्वत धाम स्पष्ट लिखा है, शाश्वत धाम माने सतलोक चला जाएगा।
देखो वो तो फिर अवतार लेके आते हैं जन्म मृत्यु में नहीं, अवतार लेके आते हैं, जैसे राम जी का फिर कृष्ण भगवान के रूप में अवतार लेके आ गए।
अरे यार अवतार पे काय खोले हैं अवतार जब मोक्ष हो जाए तो मैं चाहूँ दूसरा है।
अरे हमें अगर कोई भगवान बना दे तो हम तो अब मर जाए और अब भगवान बन जाए, राम बन जाए।
नहीं वो क्या है, पापियों को खत्म करने आते हैं ना, पापी बढ़ जाते हैं धरती
अरे देखिए यार, फिर फिर दूसरा पापी क्या पैदा हो जाता? अगर पापी पापियां नहीं को मारा ना होता ही वे तो हर युग में पापी पैदा काय हो जाता?
बंद करो जी, वो मानने को तैयार नहीं है और हम हमारे भगवान को छोड़ने के लिए तैयार नहीं।
अरे यार हम काय को नहीं मानवे तैयार, मानवे आप नहीं है। आप बताओ अगर तुम्हारा भगवान पापियों को मारा ना हो तो मान गए हम आपकी बात।
हाँ रावण मारो, कंसे मारो, जरा सिंह पापियों है तो मारने पड़े कि ना मारने पड़े?
फिर आ, भगवान मारा थे का मार दे सो भगवान होत। हमें क्या बताओ, हाँ, मार दे सो भगवान होत तो हम बंदूक पकड़े ले सबको मारे दे तो कम हम भगवान हो जाए का?
क्या नहीं हुए? नहीं तुम्हें तो सजा हो गए भाई।
हाँ हमें काय सजा हो जाए भगवान ना बनाओ।
जे का कजू राक्षस हैं, ये भी तो इंसान है, जे का राक्षस हैं।
अरे यार तो तुम कैसे कह सकते कि राक्षस राक्षस मारते?
देखो उन्होंने ना तो कोई यज्ञ हवन करन है ब्राह्मणों है।
हमें क्या बताओ रावण रावण कहाँ से तुम राक्षस सिद्ध कर रहे हैं? रामचंद्र जी ने मारो, कहाँ से राक्षस सिद्ध कर रहे हैं?
देखो राक्षस ने सीता जी को हरण कर लो, जो कौन को काम है,
अरे यार सीता जी को हाँ, तो आज भी तो कई अपहरण कर रहे हैं, तो दंड उनकी मृत्यु करवा दो, उनको भगवान बना दो सब सबको मिलत।
तो उन्हें भी तो दंड मिला था, फांसी की सजा मिला अरे जो दुष्कर्म करता है उसको मिलती है फांसी की सजा।
अरे यार देखो भैया, मारवे बाव भगवान नहीं हो सकत, मारवे बाव भगवान हो सकत कमू, भगवान तो सर्व सुख देने वाला होता है।
अच्छा तुम्हारे जैसे कबीर साहब भगवान मान रहे तुम, उनने कोई ये जिंदा करोगा?
हाँ, कबीर साहब किसी वो सर्व सुख देने वाले हैं।
बताओ, कोई ये जिंदा करोगा उनने?
हाँ, लाखों लाखों जिंदा किए, एक नहीं लाखों।
लाखों बताओ तो ये, ये हमें एक प्रमाण बता दो तुम,
देखिए
बताइए सर।
एक प्रमाण बता दो एक।
देखिए मैं पहले तो मैं बता दूं, जो शेख तकी नाम का उनका एक पीर था फकीर, उसकी लड़की मर गई थी कबीर सागर में, इसका प्रमाण कबीर सागर में है।
अच्छा, इसका प्रमाण कहाँ है ये भी बताइए जाइए सर।
शेख तकी, शेख तकी नाम का जो फकीर था उसकी लड़की मर गई थी, तो उसने कहा था इसी प्रकार जैसे आप कह रहे हैं कि हम जब कबीर साहब को भगवान मानेंगे जब हमारी बच्ची को जिंदा कर दे, कब्र में दबा रखी थी, तो उसको मरने के बाद दबी दबाई निकलवाई, निकलवाने के बाद आठ दिन बाद वो कबीर साहब ने उसे जिंदा किया था।
चलिए ठीक है, हम भी खरीदेंगे एक कबीर साहब,
आज प्रमाण है, आज देख लीजिए कबीर सागर में कमाली नाम रखा था उसका।
देखेंगे अब हम कबीर। अच्छा,
और एक और एक बार फिर उसने परीक्षा ली कि नहीं नहीं तो एक पाखंड है, उसने कहा कि हम जब जानेंगे मुर्दा को जिंदा कर दे, तो उनने फिर उनने कमाल नाम के लड़के को वो बहता हुआ मुर्दा आ रहा था उसको जिंदा किया था। आज प्रमाण देख लीजिए कबीर सागर में, उसका नाम कमाल रखा था।
हमारे कृष्ण भगवान पैदा होते ही से जेल में से जंजीरें तोड़ के और फिर बाहर आ गए थे। ऐसा करो कभी आपके कबीर भगवान ने कभी ऐसा प्रमाण है कभी?
देखिए आपके कृष्ण भगवान ने जंजीरें तोड़ी थी, और आप अगर कबीर साहब साहब जी का चरित्र पढ़िए तो कबीर साहब को तो गंगा में डुबा दिया था, सवा पैर गोले दागे थे कबीर साहब के ऊपर, राजा ने सवा पैर गोले दागे थे, लेकिन कबीर साहब का बाल बांका नहीं हुआ था।
वो भैया एक
आपने कही कि जंजीरें तोड़ दी थी, जंजीरें तोड़े से भगवान सिद्ध हो जाते।
हाँ
हमारी भैंस क्या ने एक दिन हमारी भैंस ने जंजीर तोड़ दी थी, तो हमके जंजीर
काहे नहीं हो। अरे जा तो हमने भी सुनी है कि रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेके आओ तो वो भैंस उनकी मंत्र सुन लो तो जंजीर तोड़ के खूटा से वो फंसा ली गई थी आश्रम में।
हाँ तो भगवान तो हमारा हमारा भगवान नहीं भाई, हम आपसे जो है हम पूछना चाह रहे हैं भैया, जं, जंजीरें तोड़े से भगवान सिद्ध नहीं होते, भगवान की लीलाएं जो होती, भगवान के काम जो होते।
ऐसा हुआ थे कहूँ।
देखो भैया सुनो, हम आपको बता दें, संत रामपाल जी महाराज जी से नाम उपदेश लेने के बाद करोड़ों जीवों के यहाँ पर जितने श्रद्धालु देख रहे हैं आप, ऐसा एक भी नहीं होगा जो संत रामपाल जी महाराज जी की भक्ति करता हो उसको लाभ नहीं होता हो।
अच्छा तो मैं एक बात पूछ रहा हूँ मैं, आपकी मान गए हम, यहाँ जितने लोग हैं क्या हाथ ऊंचा करके बताएंगे कि किस किस को लाभ हुआ?
यहाँ पर जितने लोग हैं सबको लाभ होते हैं रोजीना।
हाथ हाथ ऊंचा करेंगे?
भाई ऐसा कौन है जिसे लाभ नहीं होता? सभी को लाभ होते हैं कि नहीं होते हैं? सभी को संत रामपाल जी महाराज जी की भक्ति करने के बाद लाभ होते हैं।
चलिए ठीक है, तो अब मैं भी कबीर सागर को पढ़ूंगा, फिर देखूंगा उसमें क्या है आपकी लीला।
ठीक है सर, धन्यवाद।
दर्शकों, आइए अब आपको संत रामपाल जी महाराज के सत्संग प्रवचनों से कबीर साहिब जी द्वारा चौसठ लाख शिष्यों की परीक्षा लेने वाला प्रसंग सुनाते हैं, ताकि भक्त समाज के अंदर जो भ्रांतियां फैली हुई हैं वो दूर हो सकें।
परमात्मा ने एक लीला की थी कबीर जी ने।
ये देखने के लिए कि जो मेरी शरण में आए हैं उसमें चौसठ लाख शिष्य कबीर परमेश्वर जी के हुए थे। सन तेरह सौ अठानवे में कबीर परमात्मा जी सतलोक से चलकर आए थे और काशी शहर लहर तारा तालाब के अंदर कमल के फूल पर एक शिशु रूप धारण करके वो प्रकट हुए थे। उनके कोई माता पिता नहीं। वहां से एक नीरू नीमा नाम के जुलाहा पति पत्नी थे, वो परमात्मा को बालक को ले गए थे, वो निसंतान थे और उनके घर परमात्मा लीला में तरीके से परवरिश को प्राप्त हुए, बड़े होकर जुलाहे का कार्य करने लगे और साथ में जिस उद्देश्य को लेकर आए थे वो तत्व ज्ञान भी प्रचार करते थे, वो सतगुरु का रोल भी करते थे, जिस कारण से वो जुलाहा कहलाए। उस समय परमात्मा के शरण में जो भी आया, कुछ आशीर्वाद से, कुछ भगवान परमात्मा प्रथम मंत्र देते थे जो दास आपको देता इस पांच नाम का, बस इससे उनको बहुत लाभ हुआ। चौसठ लाख शिष्य बने थे केवल मालिक की इस चमत्कारी शक्ति को देखकर। फिर परमात्मा ने देखा था, देखना चाहा था कि मैं देखूं ये मुझे एज ए गॉड ट्रीट करते हैं या एज ए एक संत, ये मुझे भगवान की तरह मानते हैं, मुझे ये भगवान स्वीकार किए हुए हैं या मुझे एक सिंपल संत मानते हैं। परमात्मा को तो मालूम था ये क्या मानते हैं, लेकिन दिखाना चाह रहे थे धर्मदास को और अन्य अपने निज भक्तों को। परमेश्वर कबीर जी ने एक लीला की थी। एक लड़की वैसा थी, गणिका थी, उसने सत्संग सुना, उसको अपने कर्म से नफरत हुई, आत्मा जाग गई उसकी। परमात्मा कबीर जी के चरणों में आई, अपनी सारी कहानी बता दी और प्रार्थना की, मालिक क्या मेरा भी, मेरे जैसी दुष्टा का भी उद्धार हो सकता है? कबीर परमात्मा ने कहा, बेटा आत्मा तो लाल है, ये कीचड़ में गिर जाती है तो जौहरी उसको साफ करके वैसा ही बना लेता है, कीमत में कोई अंतर नहीं होता। आगे गलती ना करना, पीछे जो बनी सो बनी, ये सफाई हो जाएगी। उस बेटी के यह बात समझ में आ गई। उसी दिन से अपना वो दुष्कर्म त्यागा और परमेश्वर कबीर जी की शरण में शिष्या बनकर अधिक से अधिक सत्संग श्रवण करने के लिए आने लगी। अब जब सत्संग के अंदर वो गणिका सुप्रसिद्ध काशी की वैश्या थी, सबको पता था। परमात्मा के सत्संग में आने लगी, कबीर जी के सत्संग में, तो उनके शिष्य ही उस लड़की को भला बुरा कहने लगे, तू यहाँ मत आया कर, बदनाम करवावेगी। तो उस लड़की ने परमात्मा जी से, गुरुदेव से कहा, गुरुदेव वो सारी कहानी बताई कि कुछ भक्त कुछ माई मुझे हे दृष्टि से देखते हैं और मुझे यहाँ आने के लिए मना करते हैं। तो परमात्मा ने सत्संग के माध्यम से सभी को बहुत कुछ संकेत दिए, बताने की चेष्टा की कि कुष्टी हो संत बंदगी कीजिए, हो वैश्या के विश्वास चरण चित दीजिए। क्या बताते थे कि यदि कोई भक्त कोढ़ी भी है, उसका चाम भी चू रहा है और उसने दीक्षा ले रखी है, उससे नफरत ना करना, उससे भी सत्साय बोलना, प्यार से डील करना उसको, क्योंकि वो भक्त है, परमात्मा की आत्मा है, और धीरे धीरे वो कल्याण हो जाएगा उसका। ऐसे ही बताते हैं, हो वैश्या के विश्वास चरण चित दीजिए। यदि कोई गणिका भी हो और वो भगवान पर विश्वास रखती है, उसको भी एक भक्त भगतमती बहन रूप में ट्रीट करना, अपनी आत्मा में दोष देना देखना उसके प्रति, क्योंकि वो भगवान की बच्ची है। धीरे धीरे बुराई छूटेगी, क्योंकि जब तक मैला कपड़ा साबुन और जल के संपर्क में आवेगा नहीं तो निर्मल कैसे होगा। तो ये सत्संग एक जल और साबुन दोनों का काम करता है। यहाँ आएंगे, कोई शराब पीता है, कोई सिगरेट पीता है, कोई मांस खाता है, कोई रिश्वत लेता है, कोई चोरी करता है, कोई दुराचार करता है, यहाँ आएंगे उनको पता चलेगा, उनकी आत्मा साफ होगी तो तभी बुराई छूटेंगी। चाहे कोई डाके मारता है, चोर है, जब उसको पता चलेगा तो ऐसा जुल्म कर रहा है, इसको कहाँ भरेगा, कीड़े पड़ेंगे कुत्ता बनकर सिर में, खाज लगेगी, माया यहीं रह जाएगी, तू लूट लूट कर जा रहा है, ले जा रहा है, या कोई भी बुराई कर रहा है, उसका कितना भयंकर परिणाम तुझे भोगना पड़ेगा। तो अज्ञानता से गलतियां बड़े बड़े महापुरुषों से भी होगी, और अच्छी आत्माएं तुरंत त्याग देती हैं, सतर्क हो जाती हैं, आगे फूक फूक कर कदम रखती हैं। तो ज्ञान सत्संग से ही होता है। कोई भी यहाँ आओ, सत्संग एक ओपन स्थल होता है, सबके लिए अलाउड है।
और सत्संग सुनेंगे तो बुराई छूटेगी। बहुत कुछ परमात्मा समझाया करते थे, लेकिन एक और हमारे अंदर दोष है, हम गुरुदेव से अतिरिक्त अपने को ज़्यादा बुद्धिमान मानने लग जाते हैं। और जब सुख हो जाता है, क्योंकि ये तो एक सुख का सागर है कबीर परमात्मा, इनकी शरण में आने से जीव को सुख तो होगा ही होगा। जैसे एसी रूम है, एयर कंडीशनर, और उसके अंदर कोई आता है गर्मी में, उसमें तो आती इसको राहत मिलेगी मिलेगी, वो, वो, वो वातावरण ऐसा है। तो सुख होते ही हमारे अंदर एक दोष है, हम भगवान से ही दूर होना प्रारंभ कर देते हैं। तो कबीर साहब कहते हैं वो सुख भी आपके लिए बहुत बुरा सिद्ध हो गया, अभी सांप बन गया आपके लिए। तो यही कारण रहा कि वो लोग परमात्मा के सुने हुए वचनों पर अमल कम करने लगे शिष्य, और अपने मते से अधिक व्यवस्था करने लगे सत्संग के अंदर। और ये सबसे बड़ी मार खाता प्राणी, अपना अपना मता नहीं चल सकता। या तो जो सतगुरु का आदेश हो उसी को सिरोधार्य रखे। यदि हम इसे बुद्धिमान होते तो पहले यहाँ इसी ज्ञान को ग्रहण किए होते, हम पहले ही बुराइयां छोड़ चुके होते। ऐसा निर्मल ज्ञान जो परमात्मा कबीर जी ने दिया, ये हमें पहले ही प्राप्त होता। अब दो बात सीख ली विद्वान पाक के और अपनी हिम्मती से फिर आप चलोगे, ये यहाँ ऐसा ठीक नहीं, यहाँ ऐसा होना चाहिए, खाक होना चाहिए। जो व्यवस्था सतगुरुदेव कराते हैं वो सिरोधार्य होनी चाहिए भगत के लिए, और जो आदेश थे वो सिरोधार्य होना चाहिए। भक्त भक्त ही होता है। तो नहीं उनके गले उतरी नहीं यह बात, परमात्मा समझ गए कि ये अब भक्तिहीन हो गए हैं, क्योंकि गुरु जी के वचन की अवहेलना करने से नाम खंडित हो जाता है। इन सभी समीकरणों को देखकर परमात्मा ने एक दिन सोचा कि ला इनकी अच्छी तरह फड़क निकाल दूं, क्योंकि जो आत्मा कोई जैसे कोई बुराई घनी कर रखी हो तो उसने अपने पाप दिखाई देते हैं। वो ज़्यादा से ज़्यादा सत्संग अटेंड करता है, ज़्यादा से ज़्यादा सेवा करने की चेष्टा करता है, और जैसा उसका सामर्थ्य है वो दान धर्म भी खूब करने की चेष्टा करता है।
तो वो बहन जो गणिका थी, वैसा थी, वो परमात्मा के अति निकट आकर के सत्संग सुनती थी, मुंह की तरफ देखती रहती थी भगवान के वचनों को, क्योंकि उसने तो वो ज्ञान कदे सुना नहीं था, उसकी तो आत्मा प्यासी थी। पचास साल की उम्र होली थी उसकी, सारे बुराई करते करते। तो उसके कारण वो सभी जो मूर्ख टाइप के व्यक्ति थे संगत में, उन्होंने औरों को भी भ्रमित कर दिया कि ये लड़की यहाँ ठीक नहीं है, गुरुजी बदनाम हो जाएंगे, ये हो जाएगा। तो परमेश्वर कबीर जी ने सोचा, लाइन की फड़क निकाल दूं, यदि मुझे ये अपने ही जैसा मान रहे हैं तो फिर इनको मेरे साथ रहने की आवश्यकता ही नहीं है। एक दिन कबीर परमेश्वर जी ने अपने प्यारे भक्त आदरणीय रविदास जी से कहा कि आप एक हाथी किराए पर ले आओ। रविदास जी ने आज्ञा का पालन किया, हाथी किराए पर ले आए, जो सधे हुए हाथी होते हैं। और उस लड़की से कहा, गणिका से, वैश्या से, बेटी तू कल अपना सारा सुंदर कपड़े पहनना, सब आभूषण लगा करके और मेरे पास आना। जो आज्ञा गुरुदेव की। लड़की अगले दिन कबीर साहब की कुटिया में पहुंच गई। रविदास हाथी लेकर आ गया। लड़की को हाथी पर बैठाया। रविदास जी से कहा कि आप पीलवान बन जाइए, हाथी ड्राइव करना। और लड़की को रविदास के पीछे अपने दोनों के बीच में बैठा लिया और एक बोतल में, सफेद शीशी में बोतल में गंगा जल भर लिया। जैसा अन्य व्यक्तियों को ऐसा लगे कि ये शराब ले रखी है। और उस लड़की गणिका के कंधे पर हाथ रख लिया, हाथी पर बैठ कर कबीर भगवान ने, और उस गंगा जल को ऐसे पी रहे हैं और ऐसे मस्ती में बैठे हैं, ऐसे जूझ रहे हैं जैसे एक शराबी गतिविधि करता है, ऐसे करने लगे। और रविदास जी से कहा कि मेन बाजार है जो काशी का, उसके बीचों बीच निकाल दे इस हमारी सवारी ने। अब रविदास जी ने उस मेन बाजार में से निकाल दिया। अब जो भी देखे रह सरेआम वैश्यावर्ती, देखो बहन बेटियों का बाहर निकलना दूभर हो गया, बाप बेटा क्या देखेंगे, ये कौन है, सब बताओ, ये तो कबीर है जुलाहा।
और सभी कहते थे हम तो पहले कहा करते थे, हमें पता था कि वहाँ क्या होता है, वहाँ वैश्या भी सुप्रसिद्ध जाया करती थी, आज देख लो सरेआम होगी या साची, जो चर्चा जनता में चले है वह झूठी नहीं होती। ले भाई, तो उनके कबीर साहब के जो शिष्य थे उनको बुला बुला ले आवे वो दूसरे कि देखो तुम भगवान बताया करते जिसको, ये देखो तेरे भगवान के कर्म, सरेआम शराब पी रहा है, नशे में इसको पता नहीं तू कहाँ घूम रहा है, और वैश्या को साथ लिए। अब वो नकली तो हो रहे थे सारे चेले, उनको विश्वास ही नहीं था अपने भगवान पे। <laughs> जब सुख होता था जब तो भगवान थे, अरे एक छोटी सी लीला देखकर हमने वो शैतान हो गए हमारे लिए, तो हम इतने नालायक हो गए थे। तो सभी ने परमात्मा से मुंह मोड़ लिया और कहने लगे हम तो कभी कभी जाते थे, हम तो जाते ही नहीं थे, हमने तो एक दिन नाम लिया था फिर गए नहीं, मुझे तो एक दिन वो दूसरा ले गया था, मैं ना जाया करता। यानी लोक लाज के कारण अपने परमात्मा से चौसठ लाख विमुख हो गए। सभी लोग इकट्ठे होकर सिकंदर लोधी के पास पहुंच गए, जिस रेस्ट हाउस में वो रुके हुए थे। सारी कहानी से परिचित होकर के सभी ने कहा जी इसको सजाए मौत दी जाए और गंगा के अंदर डबो के मारना चाहिए इसको, पत्थर मार मार के। राजा ने अपने राज्य को बचाने के लिए कहीं जनता तेरी विरोधी ना हो जा, ये हम इसे नकली हैं। अपने हाथ से सिकंदर लोधी ने कबीर साहब का अपने गुरुदेव के हथकड़ी लगाई। राजा ने, जो एक सिपाही का काम था, सिर्फ नंबर बनाने के लिए जनता में लोग मेरे से विरोधी ना हो जा, और सबको पता था कि राजा का गुरुदेव है और कहीं ये मेरे से इस, इस कारण से विरोध ना कर ले कि यू सजा नहीं दे सकता, यू तो इसका चेला है। वो सब मर्यादाओं को लांघ के अपने हाथों परमात्मा के हाथों में हथकड़ी लगाई, पैरों में बेड़ी और गल में एक जंजीर भारा डाला करते तोक, जो नीचे पैरों से लेकर हथकड़ियों के साथ ऊपर तक जकड़ देती थी, उस पर दौड़ नहीं सकता, भाग नहीं सकता, धीरे धीरे चल सकता था। ऐसा करके और कहा इसको गंगा दरिया में डुबो दो। अब शेख तकी जो धार्मिक गुरु था सिकंदर लोधी का, उसने बागडोर संभाल ली, अगली माफ कर दूंगा इसका काम। उनको ले जा करके गले में पत्थर बांध दिए वो बेड़ी हथकड़ी तो लगाई रखी थी, तोक भी जड़ रखी थी, पत्थर भी बांध दिए गले में भारा भारा रस्सों से, और नौका में बैठा के पांच सात दस व्यक्ति साथ गए। दरिया गंगा के बीच में जाके उठा के कबीर साहब को और ऐसे पटक दिया कि ना हाथ पैर मार सकेगा और पत्थरों के वजन से डूब जाएगा, इसका टंटा कट जाएगा। उन्होंने ऐसे पटका गंगा के अंदर, दरिया के अंदर, सभी हथकड़ी बेड़ी अपने आप टूट गई, पत्थर बांध रखे थे वो टूट गए, वो दरिया में डूब गए। और कबीर साहब ऐसे बैठे हैं उस गंगा के जल के ऊपर जैसे थल पर बैठा करते हैं, आसन पदम लगा के। नीचे से लहर जा रही है, परमात्मा सुरक्षित बैठे। अब नौका वाले वापस आ गए। अब लोगों ने देखा कि ये डूबा नहीं। पहले तो ये सोचा कि अब डूब जाएगा थोड़ी सी देर में, पत्थर वत्थर नीचे खींचेंगे इसको। जब देखा कि इतना डूब रहा है ना इसको हथकड़ी रही है, तो सबने कहा कि पत्थर मारो, पत्थर मारो। किनारे से लोगे पत्थर मारने, और पत्थर वहां कहाँ जाते, बीच में दो सौ फुट की दूरी पे। फिर कहा कि तीर लाओ, गोली लाओ, बंदूक से मारो। तीर ले आया कोई, बंदूक ले आए, और वहां गोली मारे परमात्मा के ऊपर। जब तीर और इनसे नहीं मरे बंदूक गोलियों से, तब उन्होंने कहा सबने मिलकर के राजा तोप मंगाई जाए। अब तोप यंत्र लाके खड़ा कर दिया, उसमें गोले डाले कबीर साहब के ऊपर दाग गए। वो गोला या तो वहीं गिर जाए फंस, या कबीर साहब से सौ दो सौ तीन सौ फुट दूर जाके गंगा में गिरे, क्योंकि वहां बहुत चौड़ाई है गंगा दरिया की, जहां पर वो ये क्रिया कर रहे थे। और या इतनी दूर जा पड़े किसी तालाब सरोवर में, आसपास के जो गंगा जल से भरे हुए उसके कारण भर जाते थे आसपास के। ऐसे परमेश्वर की लीला को आदरणीय गरीबदास साहिब जी गांव छुडानी जिला झज्जर हरियाणा वाले ने परमात्मा से परिचित उस ज्ञान से, उस ज्ञान से समझकर जानकर यथार्थ रूप में वर्णन किया। यहाँ थोड़ा सा वर्णन आदरणीय गरीबदास साहिब जी का आपको देते। सन 1518 में परमात्मा सहशरीर चले गए थे सतलोक कबीर जी।
और सन 1727 में, यानी लगभग 200 वर्ष के बाद, 209 वर्ष के पश्चात परमात्मा सतलोक से चलकर आए अपने निज स्थान से, जैसा कि भगवान लीला किया ही करता है, जिसका वेदों में आपको बहुत बार प्रमाण दिखाया है। वेद कहते हैं कि परमात्मा ऊपर तीसरे धू, धूलोक के तीसरे पृष्ठ पर रहता है, ऊपर सतलोक में, तेजो में, श्री धूलोक माने तेजो में लोक के तीसरे पोर्शन में टॉप मोस्ट प्लेस पर रहता है, शिखर पर, और वहां से गति करके आता है, अच्छी आत्माओं को मिलता है। और वो परमात्मा किस उद्देश्य से आते हैं? अच्छी आत्माओं को मिलते हैं जो दृढ़ भक्त होते हैं, उनको तत्व ज्ञान का उपदेश करते हैं, अपने से परिचित कराते हैं और एक कवि की तरह आचरण करते हैं वो उस समय जब वो आते हैं, जिस कारण से उसको एक प्रसिद्ध कवि की भी उपाधि मानव समाज देता है, लेकिन वो होता है भगवान। इसी अपनी लीला के कारण, अपने गुणों के कारण परमात्मा कबीर जी सतलोक से चलकर आए थे। गरीबदास महाराज जी गांव छुड़ाने जिला झज्जर वाले 10 वर्ष के बालक थे। कबीर परमात्मा ने उनकी दिव्यदृष्टि खोल दी। दिव्यदृष्टि खुल जाने के बाद जीव भूत और भविष्य और वर्तमान के सभी ज्ञान से परिचित हो जाता है। पहले क्या हुआ था, कहाँ कहाँ किसने क्या बोला था, क्योंकि ये जो शब्द है ये खंड नहीं होता, ये एक पिक्चर सी बन जाती है। जहाँ जहाँ हम जाते हैं, आते हैं, मिलते हैं, ये सब पिक्चर बन जाती है और ये हमारे यहाँ घूमती रहती है। और जिनकी दिव्यदृष्टि खुल जाती है उनको एज it is वो वचन सुनने को मिलते हैं और वो ऐ सब क्रियाएं हो रही है जो फिल्म वो जो की तो दिखाई देती है। उसमें अंतर इतना होता है कि वो अपनी लैंग्वेज में फिर वहाँ बोलकर सुनाते हैं अन्य समाज को, बाकी घटना ज्यों की तो होती है। इसी प्रकार आदरणीय गरीबदास साहिब जी ने परमात्मा की इस लीला को जो उन्होंने गण हाथी पर बैठकर गणिका यानी वैश्या को बीच में बैठाकर लीला की थी, फिर उनको दरिया में डुबोने की कुचेष्टा की थी नालायकों के कारण, वो सारा चित्रण बड़े प्यार से किया हुआ अपनी अमृतवाणी में परमात्मा से प्राप्त दिव्य दृष्टि के द्वारा। पुण्यात्माओं, जैसे लाखों वर्षों पहले श्री रामचंद्र जी ने जो लीला की थी, जिसको रामायण कहते हैं, उस रामायण का वो सारी घटनाओं का ज्यों का तो चित्रण श्री तुलसीदास जी ने अपने वचनों में, अपने हिसाब से, अपने वा-, वाणी में किया था। तो वो सबको मान्य है कि जो तुलसीदास जी ने लाखों वर्ष के बाद उसमें चल रही चलचित्र के की तरह वो सारी घटनाओं को देखकर और लिखा था और सत्य माना जा रहा है। इसी प्रकार अपनी दिव्य दृष्टि की रेंज होती है, जैसे एक सूक्ष्मदर्शी होती है, एक दूरदर्शी होती है, तो दूरदर्शी का भी, दूरबीन का भी अपना अपनी रेंज होता है, क्षमा होती है। कोई तो एक किलोमीटर तक दिखा सकती है, कोई सौ फुट तक ही दिखा सकती है, देख सकती है, और कोई ऊपर के ग्रहों तक भी देख लेते हैं यहाँ से बैठे, उनकी इतनी क्षमता होती है। इसी प्रकार कबीर परमात्मा द्वारा प्राप्त उस दिव्य दृष्टि की रेंज गरीबदास जी को जो मिली थी वो सबसे ज़्यादा थी। अरबों खरबों वर्षों पहले के ज्ञान, सतलोक से क्या हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ और भविष्य में क्या होगा, वो सारा आदरणीय गरीबदास साहिब जी ने अपनी अमृतवाणी में तुलसीदास जी की तरह लिखा, जो हमें मान्य है और होना चाहिए, वो सुनाते हैं। अब क्या बताते हैं, फिर गणका के संग चले सीसी बरी शराब, गरीबदास उस पुरी में जुल्हा भया खराब। उस काशी नगरी में कबीर परमात्मा उन लोगों की दृष्टि में एक बेहुदा व्यक्ति लगने लगा। जुल्हा यानी वो कबीर धानक परमात्मा हुआ खराब, यानी सबकी दृष्टि में वो गलत सा लगने लग गया, क्योंकि फिर गणिका को संग लिया सीसी भरी शराब, वैसा को साथ लिया और लोगों की दृष्टि में वह शीशी शराब की थी, लेकिन वो गंगा जल था। गरीबदास उस पुरी में जुल्हा भया खराब, तारी बाजी पूरी में ये भ्रष्ट दुलदी नीच, गरीबदास गणका सजी ही दो संतों के बीच। गरीबदास जी क्या बता रहे हैं कि उस पुरी में, नगरी में जब कबीर साहब को उस दशा में देखा, हाथी के ऊपर बैठा, बैठे हुए हाथ में शीशी शराब की तरह पी रहे थे गणका को, वैसा दोनों संतों के बीच में बैठी थी, तो सारी त-, नगरी में ताली पिट्टी, हंसी मजाक करें, गाली दें, ये दुल्हा नीच, वो अपनी असलियत पर आ गया। देखो, तारी बाजी पूरी में ये भ्रष्ट दुल्दी नीच, गरीबदास गणका सजी ही दो संतों के बीच।
गावत बैन विलासे पद गंगा जल पीवंते, गरीबदास भी भल बहे वो मत वाले घूमत। बड़ुआ बड़ुआ सब कहें कोई न जाने खोजे, दास गरीब कबीर करम ये बाटे सिर का बोझे। क्या बताते हैं कि कबीर साहब पर अपने अपनी महिमा के शब्द गा रहे थे। गावत बैन विलास पद वो गंगा जल पीवंते, गंगा जल पी रहे थे सीसी से। और गरीबदास भी भल बहे वो मतवाले घूमंते। जैसे लोगों को ऐसा लग रहा था ये तो बिल्कुल शराब के नशे में और मतवाला होकर घूम रहा है। बड़ुआ बड़ुआ सब कहें कोई न जाने खोजे, दास गरीब कबीर करम ये बाटत सिर का बोझे। सब कहने लगे तो बड़ुआ है, गंदा आदमी है, देखो सरेआम क्या जुल्म कर रहा है। तो आदरणीय गरीबदास साहब जी कह रहे हैं कि भड़ुआ भड़ुआ सब कहें और कोई ना जाने खोज, वास्तविकता से कोई परिचित नहीं, ये लीला क्या कर रहे हैं। गरीबदास जी कह रहे हैं कि कबीर परमात्मा वो अपने सिर से इन नकली शिष्यों का बोझ पटक रहे हैं। डारत सिर का बोझ। अपने आत्मा इस तत्व ज्ञान से आपको बहुत कुछ ज्ञान होगा। जैसे ये नकली संत लाखों करोड़ों शिष्यों को अपने पीछे लगा के गर्व महसूस कर रहे हैं कि हम बहुत बड़े संत और मंडलेश्वर बन गए, और ये पता नहीं आपको ज्ञान है नहीं, आप अधिकारी हो नहीं, इतने शिष्यों को आप भ्रमित करके परमात्मा की आत्माओं को कितने अपराधी दोषी बन रहे हो। आपके ऊपर इतना जबरदस्त भार हो जाएगा, आप तो असंख्य जन्मों तक नरक से नहीं निकल पाओगे। तो ये परमात्मा ने भी यह लीला की कि जब देखा चौसठ लाख शिष्य उस समय, आज से छह सौ साढ़े सौ छह सौ वर्ष पहले छह सौ चौसठ लाख से सोना कोई बालकों का काम नहीं, ना कोई मीडिया था, ना कोई ऐसा, और धानक जुलाहे के घर जन्म जिसका, एक गरीब व्यक्ति आम आदमी की दृष्टि में, तो कितने समर्थ थे वो, कैसे उन्होंने लीला करके अपने बच्चों को अपनी शरण में लिया, उनको सतभक्ति दी। लेकिन हम परमात्मा को ना पहचान कर उससे ऐसे ही बिछुड़ते रहे। अब वो कमी, अब जो दास आज सत्संग सुना रहा है वो लास्ट में रिजल्ट निकलेगा इसका।
तो वह त्रुटि, वो कमी अभी तक हमें हानि करती रही, आगे अड़ती रही। तो क्या बताते हैं, तो सभी के सभी जो शिष्य थे वो अपने आप विमुख हो गए, सत्संग में जाना ही छोड़ गए। यहाँ दो स्थिति होती है, एक तो होता गुरुद्रोही। गुरुद्रोही वो होता है जो गुरु की निंदा करने लग जाता है, उसका विरोधी बन जाता है, तो वो तो गुरुद्रोही है। गुरुद्रोही तो कभी भी फिर भविष्य में अगले जन्मों में कई असंख्य युगों तक मानव शरीर नहीं प्राप्त करता। और जो वैसे ही लोकलाज में दब के अराना छोड़ गए, तो उनको, और गुरुद्रोही हुए नहीं, गुरुद्रोही की परिभाषा आपको बताई थी, तो उनको फिर आगे उस परमात्मा के द्वारा दी गई भक्ति, जिसने दो वर्ष की, किसी ने दस वर्ष की, किसी ने बीस वर्ष भी की होगी, किसी ने तीस वर्ष भी की होगी, तो उस भक्ति से वो रह गए यहीं पर, लेकिन उस भक्ति के कारण परमात्मा उनको चार्ज कर गए, इतने दयालु हैं, उनको फिर मनुष्य जन्म मिलने शुरू हो गए। और वो ही आप हो जो यहाँ आ रहे हैं, उन चौंसठ लाखों में से पहले वो आएंगे। आप भटक रहे हो, परमात्मा से दूर हो गए, लेकिन वो दयालु हैं, उनको मालूम था कि ये अब नहीं पहचानेंगे मुझे, इन हमें चार्ज कर गए, इतने दयालु हमारे कर्म बनवा गए हैं, और आप बढ़वा को आ गए और हम उनसे दूर हो गए, और कोई विकल्प नहीं था उनके सामने। तो हम अब आप जी को जो मनुष्य जन्म मिलता हुआ आ रहा है, आपके अंदर प्रेरणा है परमात्मा की। कोई कहीं जा रहा है, कोई संत के पास जा रहा है, कोई किसी मंदिर में जा रहा है, कोई तीर्थों पे जा रहे हैं, कोई अपने आप ही कोई साधना कर रहे हैं, तो आपके अंदर वो चाह है। अब जो दास आपको बताना चाहता था कि ये परम अक्षर ब्रह्म है, और इन्होंने जब ये लीला की और एक भी नहीं रहा शिष्य, जब आदरणीय धर्मदास साहिब जी ने कहा, हे भगवान अब कैसे कल्याण होगा आपकी इन प्यारी आत्माओं का, तब परमेश्वर ने कहा था, धर्मदास अभी डट रुक जा, जब कलयुग पचपन सौ वर्ष बीत जाएगा तब मैं दोबारा गरीबदास वाले पंथ में आऊंगा और इन सब की पोल खोल दूंगा। ये वो ना आए तो दास भेज दिया, उसको तो पेटा भरना था। गरीबदास जी, उस धर्मदास जी नरमात्मा का था, बहुत चिंतित हो जाता था, तो कहा तू चिंता ना करे, गरीबदास का जो पंथ चलेगा बारहवां पंथ, उसमें मेरी महिमा की वाणी दोबारा प्रकट होगी। बीच में काल के दूत कबीर पंथ में घुस कर ये अटपट मारेंगे और ये उल्टा सुल्टा ज्ञान बना देंगे, और कबीर सागर में भी कुछ परिवर्तन अपने हिसाब से कर लेंगे। तो हम गरीबदास जी महाराज के माध्यम से दोबारा अपनी महिमा की वाणी प्रकट कराऊंगा और उसी के पंथ में आगे चल के हम आवेंगे सब पंथों का नाश करके खत्म करके, यानी उनको सब ज्ञान से हट समझा कर एक करूंगा सारों को, जो एक से अनेक हो रहे हैं, छत्तीस धर्म बन गए, सबको एक करूंगा और पूरे विश्व को ज्ञान दूंगा, तू चिंता ना करे, आन दे वो समय। तो पुण्यात्माओं अब वो समय है। और परमात्मा ने, धर्मदास जी ने पूछा था फिर मालिक इनका क्या होगा, ये बेचारे भ्रमित हो गए। तब परमात्मा ने कहा था कि ये चार्ज करके छोड़ दिए, खा लेने दे धक्के और इन्हें थोड़े दिन, इनको मनुष्य जीवन मिलता रहेगा। जब ये मानते नहीं मैं क्या करूं, मैंने कितना रो लिया इनको, सारी सुख दे लिए और ज्ञान सुना लिया, तो फिर ये आएंगे ना, बीचली पीढ़ी आओगी जब ये, तब तक ये मनुष्य जीवन प्राप्त करते रहेंगे बेटा। और फिर इन्हें पार करूंगा, इनको शिक्षित बनाऊंगा और फिर अपना दास भेजूंगा। वो तब तक ये जितने भी काल के दूत होंगे अपना सारा अनुभव कथ के फाइनल कर चुके होंगे। जब मेरा दास जाओगा इनकी पोल खोल देगा, सब बच्चे मुझे समझ जाएंगे, ऐसे पार करूंगा।
दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में आपने जाना कि कबीर साहिब जी कोई आम साधारण संत या कवि नहीं थे। वो स्वयं पूर्ण ब्रह्म आए हुए थे, जिन्होंने काशी में प्रकट होकर अनेकों लीलाएं की। आज वर्तमान में कबीर परमेश्वर के अवतार संत रामपाल जी महाराज पृथ्वी पर आए हैं। संत रामपाल जी महाराज कबीर परमात्मा जी की तरह पाखंडवाद के खिलाफ मुखरता से अपनी बात रखते हैं। शास्त्र अनुकूल ज्ञान देकर मानव समाज का कल्याण कर रहे हैं। अगर आप भी अपना मोक्ष चाहते हो तो पूर्ण संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ग्रहण करके अपना जीवन सफल बनाएं। धन्यवाद।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।